अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है, इस्तकबाल है आपका abrin academy में। आज हम bridge course का class8 का डे सेवन का निसाब पढ़ने वाले हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सही अदाद की तकसीम। पिछले वीडियो में हमने सही अदाद की ज़रब के बारे में पढ़ा था, आज हम सही अदाद की तकसीम के बारे में पढ़ने वाले हैं। पहली मिसाल है जमा चार तकसीम दो। अब चार को दो से तकसीम करोगे तो जवाब क्या आएगा? दो आएगा। दोनों अदद मुस्बित है, इसलिए हमारा जवाब भी क्या रहेगा? मुस्बित रहेगा। इसी तरह दूसरी मिसाल है मनफी चार तकसीम दो। तो चार को दो से तकसीम करोगे तो फिर क्या जवाब आएगा? दो आएगा। लेकिन यहाँ पर एक अदद मनफी और एक अदद मुस्बित है, इसलिए हमारा जवाब क्या आएगा? मनफी दो आएगा। बिल्कुल इसी तरह अगली मिसाल है आठ तकसीम चार। चार को आठ से तकसीम करोगे तो जवाब क्या आएगा? दो आएगा। दोनों अदद मुस्बित है, इसलिए जवाब भी क्या रहेगा? मुस्बित रहेगा। यहाँ पर दो को कोई निशानी नहीं है, इसका मतलब क्या है? वो जमा दो है। फिर अगली मिसाल है मनफी बारह तकसीम तीन। तीन को चार बारह से तकसीम करोगे तो जवाब क्या आएगा? चार आएगा। बारह को मनफी की अलामत है, इसलिए हमारे जवाब को भी क्या आएगी? मनफी अलामत आएगी। तो हमारा जवाब हो गया मनफी चार। फिर यहाँ पर मनफी बारह तकसीम मनफी तीन है। तीन से बारह को तकसीम करोगे तो जवाब आएगा चार। दोनों अदद मनफी है, इसलिए हमारे जवाब को, हमारा जवाब जो है वो क्या होगा? जमा चार होगा। अब यहाँ पर जवाब चार जमा चार कैसे आया? तो जिस तरह दो मनफी सही अदाद का हासिल ज़रब मुस्बित अदद होता है, बिल्कुल इसी तरह दो मनफी सही अदाद का तकसीम भी मुस्बित अदद होता है। यहाँ पर ये चीज़ें आप लोगों को याद रखना है कि अगर दो मुस्बित अदद की तकसीम अगर आप लोग करते हो, दोनों भी अदद मुस्बित है, तो हमारा जवाब भी क्या रहेगा? मुस्बित अदद ही रहेगा। अगर एक अदद मनफी है और दूसरा अदद मुस्बित है तो हमारा जवाब मनफी अदद रहेगा, और अगर दोनों अदद मनफी है तब हमारा जवाब मुस्बित अदद रहेगा। दो मुस्बित, दोनों अदद मुस्बित है तब जवाब मुस्बित रहेगा। एक मनफी और एक मुस्बित है तो हमारा जवाब मनफी रहेगा, और दोनों अदद अगर मनफी है तो हमारा जवाब मुस्बित अदद रहेगा। कुछ मिसालें हैं, इनको हल कीजिए। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।